Hello everyone, welcome to your own YouTube channel The Mathematician Show Friends, I hope you will be fine आज के इस वीडियो में हम लोग इस question को solve करने जा रहे हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं Friends, जैसा कि आप देख सकते हैं question में find the missing number मतलब ये एक series है और इसमें x का value find करना है जो की missing है तो सबसे पहले हम लोग इस पूरे series में इन सभी number के बीच जो relation होगा उसको find करेंगे उसके बाद हम लोग x का value find कर सकते हैं तो देखिए आप 3 को अगर हम 1 से multiply करते हैं तो 3 आता है 1 जा 3 उसी तरह 3 को 4 से अगर multiply किया जाए तो 12 आता है है ना, जो की next number है series में उसी तरह 3, 9 जा होता है 27 3, 16 जा 48 3 को हम 25 से अगर multiply करते हैं तो 75 आता है और 3 को अगर हम लोग किसी number से multiply करते हैं तो x आता है और फिर 3 को अगर 49 से multiply करते हैं तो 147 आता है जो की last number है series में ठीक है तो हम देख सकते हैं कि ये first multiple है 3 का ये fourth multiple है 12 ये ninth multiple ये sixteenth multiple ये 25th multiple ठीक है ये भी हम लोग को नहीं पता है और ये 49th multiple ठीक है आप देखेंगे कि one में हम लोग अगर three add करते हैं तो four आता है ठीक है four में अगर हम लोग five add करेंगे तो nine आएगा nine में हम लोग seven add करेंगे तो sixteen आएगा sixteen में nine add करेंगे तो twenty five आएगा तो twenty five में क्या add करेंगे तो हम लोग eleven add कर सकते हैं ठीक है और फिर eleven add करते हैं तो thirty six आजाएगा और thirty six में आगर हम लोग thirteen add करेंगे तो forty nine आजाएगा ठीक है 3 के बाद 5, 7, 9 इस तरह से next वाला odd number सभी number में add किया गया है तो इस तरह से 3 का 36 जो multiple होगा वही x का value होगा तो 3 को 36 से multiply करेंगे तो x का value आएगा मतलब क्या आएगा 108 तो इसलिए हमारा सही answer होगा option 3 108 108 108 Friends, I hope you enjoyed this video अगर आप भी किसी competitive या intense exams के ते जारी कर रहे हैं तो इस चैनल को subscribe करके bell icon दबा दें अगर ये video आपको अच्छा लगा तो video को like कर दें Thanks for watching